एक समय था जब महिलाओं के नाम न जमीन होती थी, न दुकान होती थी और न ही घर। कभी भी पूछ लीजिए कि भाई जमीन किसके नाम पर, या तो पति के नाम पर या बेटे के नाम पर या भाई के नाम पर। दुकान किसके नाम पर, पति, बेटा या भाई। गाड़ी लाए, स्कूटर लाए तो किसके नाम पर, पति, बेटा या भाई। महिला के नाम पर न घर होता है, न गाड़ी होते, कुछ नहीं होता है। पहली बार हमने निर्णय किया कि हमारी माताओं बहनों के नाम पर भी संपत्ति होगी और इसलिए हमने ऐसे महत्वपूर्ण निर्णय किए। और इसने जब उनके पास ये ताकत आती है ना, ये एम्पावरमेंट होता है, तो घर में जब आर्थिक फैसले लेने में की बात आती है तो माताएं बहनें उसमें हिस्सेदार बनती हैं, उनकी सहभागिता बढ़ जाती है। वरना पहले क्या होता था, घर में बेटा और बाप कुछ व्यापार बिजनेस की बात करते हैं और किचन में से माँ आकर के थोड़ी मुंडी रखती है तो तुरंत वो कह देते, जाओ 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 तुम किचन में काम करो, हम बेटे के साथ बात कर रहे हैं। यानी ये समाज की स्थिति हमने देखी है। आज माताएं बहनें एम्पावर होने के कारण वो आकर के कहते हैं नहीं ये गलत कर रहे हो, ये करो, ऐसा करने से ये नुकसान होगा, ऐसा करने से लाभ होगा। आज उनकी भागीदारी बढ़ रही है। माताओं, बहनों, बेटियों पहले भी इतनी ही सक्षम थी, लेकिन पहले उनके सपनों के सामने पुरानी सोच और पुरानी अव्यवस्थाओं का बंधन था। बेटियां कुछ काम करती थी, नौकरी करती थी, तो कई बार उन्हें मातृत्व के समय नौकरी छोड़नी पड़ती थी। अब उस समय उसको जब सबसे ज्यादा जरूरत हो, पैसों की भी जरूरत हो, बाकी सहायता की जरूरत, उसी समय नौकरी छोड़नी पड़े तो उसके पेट में जो बच्चा है उस पर उसका प्रभाव होता है। कितनी ही लड़कियों को महिला अपराधों के डर से काम छोड़ना पड़ता था। हमने इस सारी स्थिति को बदलने के लिए बहुत सारे कदम उठाए हैं। हमने मातृत्व अवकाश को बारह हफ्तों से बढ़ाकर छब्बीस हफ्ते कर दिया है। यानी एक प्रकार से बावन हफ्तों का साल होता है, छब्बीस हफ्ते छुट्टी दे देते हैं। हमने वर्क प्लेस पर महिलाओं की सुरक्षा के लिए सख्त कानून बनाए। बलात्कार, और हमारे देश में हमारी सरकार ने एक बहुत बड़ा काम किया है, बलात्कार जैसे जघन्य अपराधों पर फांसी जैसी सजा का भी प्रावधान किया है।
इसी तरह बेटे बेटी को एक समान मानते हुए सरकार बेटियों के विवाह की आयु को भी 21 वर्ष करने पर विचार कर रही है। संसद के सामने प्रस्ताव है। आज देश सेना में बेटियों की बड़ी भूमिकाओं को बढ़ावा दे रहा है। सैनिक स्कूलों में बेटियों के दाखिले की शुरुआत हुई है।